ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे आपके अपने चैनल Nitya Sadhna में आपका स्वागत करते हैं। तो दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे भगवान Shiv की पूजा करते समय हमें भूल करके भी यह काम नहीं करना चाहिए। तो दोस्तों शायद आप जानते भी होंगे भगवान Shiv बहुत ही जल्द प्रसन्न होने वाले देवता हैं। उनकी थोड़ी सी भी पूजा आराधना करके हम उन्हें प्रसन्न कर सकते हैं। शायद इसीलिए आज के समय में बहुत लोग उन्हें रिझाने में लगे हैं। थोड़ी सी भी पूजा पाठ करके अपने मनोकामना को पूर्ण करते हैं। लेकिन आप यह भी जानते होंगे कि उनके पूजा आराधना में थोड़ी सी भी त्रुटि रह जाती है या थोड़ी सी भी जो हम गलती कर देते हैं तो वह बहुत जल्द क्रोधित भी हो जाते हैं। तो जो हम पूजा आराधना करते हैं कि उससे उसका लाभ हमें मिलेगा, तो उसके लाभ के बजाय हमें नुकसान भोगना पड़ता है। तो वह कौन सी चीज़ है जिसे हमें भूल करके भी नहीं करना चाहिए? तो अगली चीज़ बताना चाहूँगा दोस्तों, भगवान Shiv की पूजा यानी शिवलिंग की पूजा हमें किस तरफ बैठ करके करनी चाहिए। शिवलिंग की पूजा पूर्व के तरफ न हमें बैठ करके करना चाहिए, न ही खड़े होकर के करना चाहिए। पूर्व दिशा के तरफ हमें बैठ करके न खड़े होकर के पूजा नहीं करनी चाहिए। पश्चिम दिशा के तरफ भगवान की पीठ मानी जाती है, इसलिए भगवान Shiv के पीठ के तरफ बैठ करके हमें उनकी पूजा आराधना नहीं करनी चाहिए। किसी भी देवी देवता का पीठ पीठ के तरफ बैठ करके पूजा आराधना नहीं की जाती है। Shiv पुराण के अनुसार पूजन उनका उत्तर दिशा के तरफ बैठ करके नहीं करना चाहिए। उत्तर दिशा के तरफ माँ पार्वती विराजमान होती है। माँ पार्वती का वामांग स्थान माना जाता है। इस वजह से हमें उत्तर दिशा के तरफ बैठ करके भगवान Shiv की पूजा आराधना नहीं करनी चाहिए। शिवलिंग की जब भी हम पूजा आराधना करते हैं तो दक्षिण दिशा के तरफ बैठ करके और उत्तर के तरफ मुख करके हमें पूजा आराधना करनी चाहिए। यही शास्त्र में प्रमाण दिया गया है और शास्त्र में बताया गया है कि शिवलिंग की पूजा करते समय हमें दक्षिण तरफ बैठना चाहिए और अपना मुख उत्तर के तरफ करके जो हम पूजा पाठ करते हैं उसका उत्तम फल की प्राप्ति हमें होती है। हिंदू ग्रंथ के अनुसार शिवलिंग पर शंख से अभिषेक नहीं किया जाता है, यानी शंख से जल अर्पित नहीं किया जाता है। भगवान Shiv ने शंखचूर्ण नामक राक्षस का वध किया था।
इसीलिए अन्य देवी देवताओं का अभिषेक शंख से होता है, लेकिन भगवान Shiv की पूजा में शंख का उपयोग नहीं किया जाता है। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान देना चाहिए। भगवान Shiv को आप जानते भी होंगे, भगवान Shiv को नारियल तो अर्पित हम करते हैं, लेकिन उसका जल हमें भगवान Shiv के ऊपर नहीं अर्पित करना चाहिए। यह चीज़ भूल करके भी आप न करें। जब भगवान Shiv पर हम दूध का अभिषेक करते हैं तो तांबे के लोटे से दूध का अभिषेक नहीं करना चाहिए, क्योंकि वह दूध संक्रमित माना जाता है, इसलिए तांबे के लोटे का उपयोग नहीं करना चाहिए। पंचामृत या दूध कुछ भी अगर हम भगवान Shiv के ऊपर अर्पित करते हैं तो उसके बाद हमें जल का अभिषेक जरूर करना चाहिए। जल का अभिषेक करने के बाद ही उस अभिषेक को पूर्ण माना जाता है। दही, दूध जो भी हम अर्पित करते हैं उसके बाद में जल का अभिषेक जरूर करें। भगवान Shiv की पूजा में सिंदूर का तिलक या रोली का तिलक नहीं करना चाहिए। कभी भी भगवान Shiv के ऊपर रोली या सिंदूर नहीं अर्पित करना चाहिए। इस चीज़ का विशेष आप ध्यान देना चाहिए। एक चीज़ और बताना चाहूँगा, भगवान Shiv के ऊपर यानी शिवलिंग पर रखा हुआ प्रसाद कभी नहीं खाया जाता है। चढ़ा हुआ प्रसाद चंडेश्वर का भाग माना जाता है, यानी चंडेश्वर का अंश माना जाता है। शिवलिंग पर चढ़ा हुआ प्रसाद भूत प्रेत को ग्रहण करना माना जाता है। इस वजह से जो भी प्रसाद हम शिवलिंग के ऊपर अर्पित कर देते हैं वह प्रसाद हम ग्रहण नहीं करते हैं। अगली चीज़ बताना चाहूँगा, भगवान Shiv की आधी परिक्रमा की जाती है। आधे तरफ घूम करके आप जाएं और फिर वापस लौट के आधे तरफ आवें, वही पूर्ण परिक्रमा मानी जाती है। भगवान Shiv की चारों तरफ घूम करके परिक्रमा नहीं की जाती है। भगवान Shiv को भूल करके भी केतकी का फूल नहीं अर्पित करना चाहिए। यह चीज़ आप विशेष ध्यान दें। और भगवान Shiv का जब भी आप पूजन करते हैं तो काले वस्त्र पहन करके उनका पूजन नहीं करना चाहिए। और एक उपाय बताना चाहूँगा दोस्तों, किसी बच्चे को या किसी व्यक्ति को अगर बुखार हुआ है तो आप अपने घर से एक लोटा जल लेकर के जाएं। किसी भी पात्र में आप एक लोटा जल भर लें और एक पात्र और लेकर के शिवलिंग पर अर्पित करें और जो आप पात्र घर से ले गए हैं उसे शिवलिंग पर से जो जल गिरता है उसके नीचे रख दें और शिवलिंग पर जल अर्पित करके और उस पात्र में ले करके उस जल को आवें और बाल्टी में डाल करके और उस व्यक्ति या उस बच्चे को स्नान करावें। थोड़े देर बाद आप देखेंगे कि बुखार धीरे धीरे वह उतर जाएगा। दोस्तों, यह बहुत ही चमत्कारी उपाय है। इस उपाय को आप करके देखें। तो दोस्तों, यह थी जानकारी। हम उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद। कैसन रहला सानो?